Hello everyone, welcome back to Robotics Cafe's Python series. So this is the part 9 and we will be learning about logical operator and identity operator. So शुरू करते हैं हम logical operator के साथ। Logical operator शुरू करने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि इसके टाइप्स कौन कौन से होते हैं। Logical operator का पहला टाइप होता है जैसे कि एंड, सबसे पहला होता है एंड ऑपरेटर, ये भी logical operator ही होता है। दूसरा और ऑपरेटर और तीसरा होता है नॉट ऑपरेटर, ठीक है। तो ये होते हैं Logical operator, जैसे यहाँ पे लिखा मैंने, these are three logical operator supported by Python, and operator, or operator और नॉट ऑपरेटर, ठीक है। ये हमेशा लोअर केस में ही लिखा जाता है। हम्म? चलो अब देखो, यहाँ पर अब इसका डेफिनेशन में ये क्या होता है कि ना ये बस ट्रू और फॉल्स देखता है based on the logical operand on either side. दोनों साइड में हम ऑपरेंट्स लगाते हैं, लेकिन ये पूरे पूरे ऑपरेंट्स होते हैं, इनके साथ ऑपरेटर्स भी लगे होते हैं। जैसे कि आ, जैसे कि ten is greater than fifteen, मतलब ये ट्रू भी हो सकता है फॉल्स भी हो सकता है ये वाला कंडीशन। उसी तरीके से fifteen is greater than nine, ये भी एक कंडीशन है, ठीक है। ऐसे हम जानते हैं और पाइथन का इंटरप्रेटर भी समझ जाएगा कि ये एक फॉल्स कंडीशन है और ये एक ट्रू कंडीशन है, ठीक है। और अगर इसके बीच में हमने Logical operator लगाया एंड, ठीक है, तो एंड में क्या होता है कि अगर एक फॉल्स है और एक ट्रू है तो वैल्यू फॉल्स आती है। मतलब एंड ऑपरेटर लगा रहे हो तो दोनों के दोनों ट्रू होने चाहिए। इसके इधर साइड में जो कंडीशन होता है जो हम लगा रहे हैं वो दोनों के दोनों ट्रू होने चाहिए, तब ही एंड जो होता है ना फाइनल वैल्यू बिल्कुल ट्रू देगा, ठीक है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, हम पाइथन में करते हैं, हम यहाँ पे चलते हैं पाइथन में, एंड ये मैंने गूगल कोलैब खोला, आप भी गूगल क्रोम में जाकर या कोई भी ब्राउज़र में जाकर गूगल कोलैब में जाकर अपने जीमेल अकाउंट के साथ साइन इन कर सकते हो, ठीक है। So now let us see this thing. मैं प्रिंट कराना चाहता हूँ, मैं प्रिंट करा रहा हूँ ten is greater than fifteen and small में लिखना and fifteen is greater than nine, ठीक है। तो मैं ये जानता हूँ कि मेरा ये वाला जो है एरिया है वो फॉल्स है और ये वाला जो है ट्रू है। और मैंने बताया था ना कि एंड ऑपरेटर अगर आप लगा रहे हो तो दोनों इसके दोनों इधर साइड जो भी लिख रहे हो वो दोनों के दोनों ट्रू होने चाहिए, तभी आंसर इसका ट्रू आएगा। तो चलो रन करके देखते हैं, देखते क्या आता है। ये फॉल्स आ गया क्योंकि ये वाला तो फॉल्स है और ये वाला ट्रू है। मैंने बोला था ना दोनों साइड ट्रू होना चाहिए, ठीक है। चलो अब मैं ऐसा करता हूँ कि यहाँ पर अगर मैं एडिट करता हूँ और मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कि twenty is greater than five, obvious बात है ट्रू है, ये भी ट्रू है और ये वाला भी ट्रू है। अब दोनों साइड, दोनों ये एंड ऑपरेटर के दोनों साइड में जो वैल्यूज है या कंडीशंस है वो दोनों ट्रू है। तो चलो रन करके देखते हैं। मैंने कंट्रोल शिफ्ट दबाया, अब ये ट्रू आ गया आंसर, ठीक है। तो अगर मैंने दोनों फॉल्स होता, जैसे कि अगर मैं लिख रहा हूँ कि 20 is less than 5 और 15 is less than 9, जो दोनों कंडीशन फॉल्स, हम जानते हैं कभी 20 की वैल्यू 5 से छोटी नहीं होती, 15 की वैल्यू 9 से छोटी नहीं होती। हम अगर ये एंड ऑपरेटर के साथ लगाए जो दोनों फॉल्स है तब भी फॉल्स आएगा। बस इसमें ये याद रखना, एंड ऑपरेटर जब भी यूज कर रहे हो तो दोनों के दोनों जो कंडीशंस, जो इधर साइड में जो भी आप ऑपरेटर्स लगाओगे वो दोनों ट्रू होना चाहिए एंड में, तभी वैल्यू ट्रू आएगी। अगर उनमें से कोई भी एक फॉल्स हुआ तो फॉल्स आएगा एंड ऑपरेटर में। चलो ठीक है, आ, अब अगला देखते हैं, अगला कौन सा ऑपरेटर था हमारा। अगला हमारा ऑपरेटर था, हमने एंड ऑपरेटर ऑपरेटर देख लेना। अगला हमारा ऑपरेटर था और ऑपरेटर। चलो अब इस और ऑपरेटर को देखते हैं। अब इस और ऑपरेटर में क्या होता है कि यही सेम चीज़ होती है कि यहाँ पर भी आप कुछ लिख सकते हो ऑपरेटर की वैल्यू कंडीशन, यहाँ पे भी मैंने कोई कंडीशन लगाया और यहाँ पर मैंने बीच में लिख दिया और, ठीक है, और, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, आंसर ट्रू कब आएगा। अब आंसर ट्रू कब आएगा, ये ट्रू तब आएगा जब इनमें से कोई एक, कोई भी एक ट्रू हो जाए ना, तो फाइनल आंसर भी ट्रू आएगा। अगर ये ट्रू हो जाए या ये फॉल्स हो जाए तब भी आंसर ट्रू आएगा, ठीक है। कोई एक, कोई एक ट्रू हो जाए, या तो उल्टा अगर हम ले लें कि जैसे समझ लो अगर मैंने आ, इसको फॉल्स ले लिया, कोई भी फॉल्स स्टेटमेंट बना दिया और इसको ट्रू स्टेटमेंट बना दिया, तब भी मेरी वैल्यू ट्रू ही आएगी, ठीक है। और अगर मैंने दोनों के दोनों ट्रू ले लिए तब भी मेरी ट्रू ही आएगी। और अगर मैंने दोनों के दोनों फॉल्स ले लिए, अगर मैंने यहाँ पे फॉल्स ले लिया और यहाँ पर भी फॉल्स ले लिया, तब जो मेरी फाइनल वैल्यू है ना वो क्या बन जाएगी, फॉल्स हो जाएगी, ठीक है। तो और ऑपरेटर में क्या होता है कि दोनों साइड्स, और ऑपरेटर के दोनों साइड्स के वैल्यू अगर फॉल्स आएगा तभी फॉल्स होगा, अगर दोनों साइड में से कोई भी कंडीशन ट्रू होगा तो आंसर ट्रू होगा, ठीक है। तो चलो करके देखते हैं अब हम। अब जैसे कि अब मैं लिख रहा हूँ प्रिंट, और ब्रैकेट में मैंने लिखा, मैं ट्रू कंडीशन लिखता हूँ। अभी अभी मैं इस साइड ट्रू कंडीशन लिख रहा हूँ कि twenty five is greater than fifteen, और मैंने और लिखा। अब मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि अब मैं फॉल्स लगा रहा हूँ, एक फॉल्स स्टेटमेंट लिखने वाला हूँ कि sixty is less than two, ठीक है। तो अब देखते हैं क्या होता है। मैं शिफ्ट प्लस रन, शिफ्ट और एंटर दबाया और ट्रू आ गया आंसर। मैंने बोला था ना कि और ऑपरेटर अगर आप लगा रहे हो तो दोनों साइडों में से कोई एक भी वैल्यू ट्रू ही तो ये फाइनल आंसर ट्रू देगा, ठीक है। अगर दोनों ट्रू हुए तब भी ये ट्रू देगा। जैसे 60 is greater than 2, obvious बात है। अब दोनों स्टेटमेंट ट्रू है, 25 is greater than 15 भी ट्रू है, 60 is greater than 2 भी ट्रू ट्रू है। अब मैं इन दोनों को शिफ्ट और एंटर दबाऊंगा तो आप देख सकते हो वैल्यू ट्रू ही आएगी। अगर दोनों फॉल्स होते हैं, समझ लो यहाँ पर मैं ये वैल्यू चेंज कर ले, 25 is less than 15 करता हूँ, जो फॉल्स है। कभी भी 25 15 से छोटा नहीं होता, 25 तो बड़ा नंबर है। उसी तरीके से अगर 60 भी मैं लेस देन 2 कर दूँ, जो कि गलत है, अब दोनों के दोनों फॉल्स हैं, ठीक है, दोनों के दोनों फॉल्स हैं। अब मैं इसको शिफ्ट और एंटर दबाऊंगा तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर फॉल्स आया है, ठीक है। तो क्या है इसमें कि और ऑपरेटर में अगर कोई भी एक ट्रू हो जाए तो फाइनल आंसर ट्रू आता है, बट एंड में ऐसा नहीं होता। एंड में दोनों ट्रू होगा तभी ये होगा, तभी ट्रू आएगा। जैसे कि ये वाला जो था ना, इसमें मैं अब एक और मैं लिखता हूँ, मैं फिर से आपको करके दिखाता हूँ, प्रिंट, ठीक है, और मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ sixty is greater than hundred, जो कि फॉल्स है, and twenty is greater than eight जो कि ट्रू है। मैं इसको अगर रन करूंगा, एंड ऑपरेटर लगाया तो फॉल्स हो जाएगा। तो एंड में क्या होता है कि दोनों साइड के जो वैल्यूज है वो ट्रू होने चाहिए, बट इसमें एक साइड की वैल्यू फॉल्स है, जो ये वाला जो वैल्यू है ना sixty is greater than hundred, वो फॉल्स है, इसलिए यहाँ पर फॉल्स है। लेकिन अभी मैं एंड की जगह अगर मैं और लिख देता ना यहाँ पर, तो यहाँ पर देख सकते हो, अब मैं रन करूंगा तो यहाँ पे ट्रू आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो एंड ऑपरेटर में अगर इनपुट वन, दो इनपुट होते हैं ना, तो उनमें से एक ट्रू होता है और दूसरा भी ट्रू होता है तो फाइनल आउटपुट ट्रू होता है। एक ट्रू और एक फॉल्स तो फॉल्स होता है आउटपुट, फॉल्स और ट्रू होता है एक, तो उनमें से तब भी फॉल्स है, क्योंकि कोई एक भी फॉल्स हो जाए तब भी फॉल्स ही आएगा, दोनों फॉल्स हो जाए तब भी फॉल्स ही आता है, ठीक है। और हम और ऑपरेटर का देखते हैं। और ऑपरेटर में क्या होता है कि अगर दोनों ट्रू होता है तो आउटपुट भी ट्रू आता है, अगर कोई एक ट्रू हो जाए और एक फॉल्स हो जाए तब भी ट्रू आएगा। जैसे अब इसमें इनपुट वन ट्रू हो जाए और इनपुट टू फॉल्स, मतलब इसमें से कोई भी एक, ये जो तो कंडीशन है उनमें से कोई भी एक ट्रू हो जाए तो और ऑपरेटर में ट्रू ही आएगा। अगर दोनों फॉल्स होता है तब ही फॉल्स आता है, ठीक है। I hope आपको ये और ऑपरेटर और एंड ऑपरेटर का कंसेप्ट अच्छे से समझ आ गया। चलो अगला ऑपरेटर है हमारा नॉट ऑपरेटर, ठीक है। नॉट ऑपरेटर क्या करता है? नॉट ऑपरेटर बस जो वैल्यू, जो, जो आंसर आ रहा होता है उसका बस उल्टा कर देता है। अगर ट्रू आ रहा होता है तो फॉल्स कर देगा, और अगर फॉल्स आ रहा होता है तो ट्रू कर देगा। तो चलो अब हम पाइथन में देखते हैं कैसे करता है। जैसे कि मैं नॉर्मली जानता हूँ कि मैं अगर प्रिंट कराऊंगा value, print twenty is greater than ग्रेटर देन नाइन करूँगा तो वैल्यू ऑब्वियस सी बात है रन करूँगा तो ट्रू ही आने वाला है। बट अगर इधर मैं एक और ब्रैकेट लगाकर नोट लिख दूँ, यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज कर दूँ, अब मैं इसको रन करूँगा तो मैंने बोला उल्टा आता है। तो वही चीज़ है, जो भी वैल्यू होगी ट्रू होगा तो फॉल्स आ जाएगा। अगर जैसे कि यहाँ पर अब मैं अगला लिख रहा हूँ print hundred is greater than five hundred जो कि फॉल्स है, और इसको अगर मैं नोट लगा दूँ और यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज कर दूँ तो आप देख सकते हो कि जो फॉल्स था उसको वो ट्रू दिखाएगा, ठीक है। तो बस इतना ही होता है। आप देख सकते हो यहाँ पर कि ऑट not operator में भी क्या होता है, अगर इनपुट ट्रू है तो आउटपुट फॉल्स दिखाएगा, फॉल्स है तो ट्रू दिखाएगा, बस इतना सही फर्क होता है। तो अगला है हमारा Identity operator. Identity operator क्या करता है कि वो कंपेयर करता है ऑब्जेक्ट को कि वो इक्वल है या नहीं है, ठीक है, with the same memory location. उसी मेमोरी लोकेशन में, उसी मेमोरी लोकेशन में जो ऑब्जेक्ट, अगर ये मेमोरी लोकेशन है तो इस मेमोरी लोकेशन में कोई कोई वैल्यू है तो चेक करता है कि दो वैल्यू के बीच की जो वैल्यूज है वो सेम है क्या नहीं है, बस इतनी सी बात है। क्या करता है, दो ऑपरेटर होते हैं इसमें भी, जैसे आ, मैंने Logical में बताया था ना कि तीन थे, एंड था, और था, नोट था, तो Identity operator में ऑपरेटर्स होते हैं, इस होता है और इस नोट होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, रिटर्न्स ट्रू, ये भी ट्रू और फॉल्स ही देगा। अगर ट्रू बताएगा if both variables are the same object, कि अगर दोनों सेम है, सेम ऑब्जेक्ट है तो आ, जो वैल्यू होगी वो ट्रू आएगी, अगर डिफरेंट ऑब्जेक्ट है तो फॉल्स आएगा। तो चलो ये मैं करके दिखाता हूँ आपको। जैसे कि मैंने x equal to twenty लिया, y equal to thirty लिया, z equal to x लिया, ठीक है, z equals to x लिया। अब मैं क्या कर रहा हूं कि प्रिंट, तो देखते क्या वैल्यू आती है, तो आ रहा है ट्रू। अगर मैं प्रिंट करूं प्रिंट z is twenty, तो वैल्यू क्या आता है देखते हैं, ट्रू। देख रहे हो कि वो वैल्यू इक्वल है। आप कंफ्यूज मत होना कि इक्वल टू इक्वल टू से, हाँ z equal to equal to twenty लेंगे तब भी ट्रू आएगा। डिफरेंस होता है, मैं आगे की वीडियोस में बताऊंगा कि इसमें और इक्वल टू इक्वल टू में डिफरेंस क्या होता है। बट इधर क्या होता है कि इसमें सेम मेमोरी लोकेशन में वैल्यू है क्या नहीं वो देखते हैं, ठीक है। अब अगर मैं प्रिंट कराऊं z is y तो देखते क्या आता है, फॉल्स आ जाएगा, कोई वैल्यू इक्वल थोड़ा ना हो रही इसकी, ठीक है। अब अगर मैं प्रिंट कराऊं Z is not Y, मतलब इज नॉट वाई ले रहा हूं मैं, ठीक है। तो इसको मैं प्रिंट कराऊंगा तो ये ट्रू आएगा, ठीक है। ये खुद ही इंटरप्रेटर समझ गया कि मैं बोलना चाहता हूँ कि z जो है y के सेम मेमोरी लोकेशन में वैल्यू नहीं है, तब वो बता रहा है हाँ नहीं है, ट्रू है ये बात, बिल्कुल सही बोल रहे हो कि वैल्यू दोनों की अलग अलग है, ठीक है। सो आई होप आपको इस और इस नोट का भी मतलब समझ आ गया, वो एक Identity Operator होता है। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। So please do subscribe the channel and press the bell icon for the notification. Bye bye.